हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुखदेव और आप मेरा चैनल देख रहे हैं Job tak. दोस्तों आज हम बात करेंगे ITI Limited जो कि Raebareli की तरफ से एक वैकेंसी निकाली है और इसमें जो वैकेंसीज है Diploma engineering के लिए है, ठीक है। और ये ऑल स्टेट जॉब है, आप इंडिया के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो एज लिमिट की बात करें तो 18 से 30 ईयर के बीच आपका एज है तो आप अप्लाई कर सकते हो। और इसमें जो स्टार्टिंग Salary आपको जो रहेगी उन्नीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको Salary मिलेगी स्टार्टिंग। तो वीडियो को इन तक जरूर देखिए क्योंकि आपको पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। और हमारे चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब के बारे में रेगुलर अपडेट दी जाती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी जो notification जारी किया है, इसका notification आपको इसके वेबसाइट में मिल जाएगा। मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ जो भी notification आई है इसकी तरफ से। तो ये जो वैकेंसी निकाली है ITI limited Raebareli, और ये जो कंपनी है एक government of India undertaking company है और ये दूरभाष नगर Raebareli Uttar Pradesh की तरफ से रिक्वायरमेंट निकाली है, ठीक है। और इसमें जो रिक्वायरमेंट है engineering Diploma होल्डर्स के लिए, ठीक है। और इसमें जो एक कंडीशन है, अभी आपको कैटेगरी ई पे स्केल ऑन टेन्योर बेसिस पर आपको पाँच साल के लिए रखे जाएंगे। Then इसके बाद इसकी प्रेफरेंस आपका वर्क प्रेफरेंस के आधार पर आपको रेगुलर Permanent बेसिस पर भी रखा जाएगा, जो कि यहाँ पर मेंशन किए हुए आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। और Diploma इंजीनियर के लिए जो ब्रांचेज है और जो वैकेंसीज है आप यहाँ पर देख सकते हो। मैकेनिकल के लिए है छः पोस्ट और इलेक्ट्रिकल के लिए है तीन पोस्ट और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए एक पोस्ट। और यहाँ पर आप देख सकते हो कैटेगरीज वाइज, ठीक है। तो मैकेनिकल में टोटल छः पोस्ट है, जो कि जनरल के लिए पाँच पोस्ट है और ओबीसी ओबीसी के लिए एक पोस्ट है। और इलेक्ट्रिकल की बात करें तो ये जनरल के लिए तीन है और टोटल जनरल के लिए तीन सीट है, बाकी और किसी भी कैटेगरी में नहीं है। और इलेक्ट्रॉनिक्स में जनरल के लिए एक सीट है, बाकी किसी के लिए और नहीं है, ठीक है। तो ये टोटल सीटों की बात करें तो दस सीटें हैं टोटल। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो हाई स्कूल या इक्विवेलेंट, देन सा, साथ ही आपको तीन साल का Diploma आपका होना चाहिए मैकेनिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रिकल ब्रांच में, ठीक है। और इसमें जो आपका सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए ओबीसी के लिए और फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए, ठीक है, Diploma में। और इसमें जो आपका Salary जो रहेगी उन्नीस हज़ार रुपये पर मंथ, उन्नीस हज़ार उनतीस रुपये पर मंथ आपको दी जाएगी। साथ ही इसमें आपका basic plus B D A plus H R A इसमें भी इंक्लूड रहेगी, ठीक है। और इसमें एज लिमिट की बात करें तो 18 से 30 ईयर के बीच आपका एज होना चाहिए। और जो भी सरकार की गाइडलाइंस है, जो भी सरकार के रूल है, आपको एज रिलैक्सेशन की छूट दी जाएगी। जैसे कि ओबीसी के लिए तीन साल यानी कि तैंतीस साल तक अप्लाई कर सकते हो और एस सी एस टी के लिए जो है पाँच साल के लिए यानी कि पैंतीस साल तक भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, जो भी सरकार की गाइडलाइंस है। और सिलेक्शन प्रोसीड्यूर की बात करें तो आपका सबसे पहले आपका स्क्रीनिंग कम्युनिटी Committee will uh, scrutinize that the application received based on the mark obtained the candidate in diploma engineering examination. तो इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो है, आपका जो Diploma में मार्क जो आया है उसके आधार पर आपको स्क्रीन की जाएगी। देन इसके बाद आपका रिटन टेस्ट दी जाएगी, ठीक है। और इसका जो फाइनल आपका जो होगा फाइनल टेस्ट होगा, फाइनल रिटन टेस्ट होने के बाद आपका मेरिट बनेगी उसी का हिसाब से, ठीक है। और तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेडिकल स्टैंडर्ड वगैरह जो कि आपका फाइनल सिलेक्शन होने के बाद आपका मेडिकल भी चेकअप की जाएगी। और यहाँ एक चीज़ देख सकते हो, how to apply and important instruction for candidate. तो आपको अप्लाई कैसे करना है ये चीज़ें यहाँ पर दी गई है। तो इसका जो online application should be submitted list by अट्ठाईस से स्टार्टिंग हो चुकी है इसका अप्लाई करने का डेट, और ये आपका चौदह दिसंबर तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आठ, आठ दिसंबर से ही इसका फॉर्म स्टार्टिंग हो जाएगी फॉर्म अप्लाई करने का, जो इसका जो डेट है। तो आठ दिसंबर आठ दिसंबर से इसका फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो लास्ट चौदह दिसंबर तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो अप्लाई करने का जो प्रोसेस है, इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot I T I L T D dot in, यहाँ पर आप देख सकते हो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट दी है। तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसी वेबसाइट को आपको गूगल क्रोम में डेस्कटॉप मोड में कर लेना है। देन इसके बाद इसका जो फॉर्म है आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फॉर्म को अप्लाई कर देना है। देन इसके बाद इसका जो हार्ड कॉपी होगी और साथ ही आपके मार्कशीट वगैरह जो भी सर्टिफिकेट वगैरह हो, कास्ट सर्टिफिकेट आपको स्पीड पोस्ट कर देने है। किसमें करने है, किस एड्रेस पर आपको यहाँ पर मेंशन की हुई देख सकते हो। और इसका जो स्पीड पोस्ट का जो भेजने का पहुँचने का जो last date है चौदह सितंबर चौदह दिसंबर तक इसका पहुँचने का last date है, ठीक है, पाँच बजे तक। और इसमें है जो आप फॉर्म अप्लाई करने के बाद उसका जो प्रिंट आउट कर लेने हैं, इसके बाद साथ ही उसके साथ आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपको सेल्फ असिस्टेड करने कर, करके आपको अटैच करके इनके स्पीड पोस्ट में भेजने होंगे चौदह दिसंबर से पहले पाँच बजे तक। यहाँ जो स्पीड पोस्ट का एड्रेस है यहाँ पर आप देख सकते हो A G M H R marketing I T I limited, Raebareli plant, Sultanpur road, Durbhash Nagar, Raebareli, Uttar Pradesh. और यहाँ आपका पिन कोड दिया हुआ है। तो ये एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट करके भेजने होंगे, ठीक है। और यहाँ पर यहाँ देख सकते हो क्या क्या आपको लगेंगे और सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हो। तो जो भी है आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे सेल्फ असिस्टेड करके आपको भेजने हैं, ठीक है। और अगर आप ओबीसी या पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करते हैं तो उसका भी कास्ट सर्टिफिकेट और जो भी आपके पास टेंथ ट्वेल्थ और Diploma के सर्टिफिकेट हो आपको एक एक कॉपी जेरॉक्स करके स्टेटस स्टेटस करके भेजने पड़ेंगे, अटैच करके, ठीक है, स्टेटस करके। और यहाँ पर अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हो तो आपको इनका सर्टिफिकेट भी यहाँ पर सेंट्रल या गवर्नमेंट से, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से भी इशू करके आपको भेजने पड़ेंगे, ठीक है। तो बस ये छोटी सी notification थी। मैं आशा करूंगा कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।